Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KENDRIYA VIDYALAYA संगठन की 2021 में जो वैकेंसीज, यानी कि इस साल जो वैकेंसीज आने वाली है, ये परमानेंट वैकेंसीज की मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ। पहले संगठन ने अलग-अलग आरओ से अपनी जो वैकेंसी है उसकी लिस्ट मंगाई थी और ये प्रोसेस चल रहा था, जो अभी-अभी जाके ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और फाइनल वैकेंसीज जो है वो उसकी लिस्ट आ चुकी है। और मैं आपको वो लिस्ट दिखाऊंगी कि कितनी वैकेंसीज आने वाली है, उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। और आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगी कब तक ये वैकेंसीज आ सकती है। तो अलग-अलग आरओ की तरफ से अलग-अलग लिस्ट आई थी, जिसमें अलग-अलग आरओ ने बताई थी कि उनके विद्यालय में कितनी वैकेंसियाँ हैं। और एक आरओ के अंदर कई सारे विद्यालय आते हैं, तो सारे विद्यालय की वैकेंसी को मिलाकर जो फाइनल लिस्ट तैयार की गई है, तो उसमें प्रिंसिपल की जो वैकेंसी है वहाँ से शुरुआत कर रही हूँ। तो प्रिंसिपल यानी कि जो ग्रुप ए कैडर में आता है, तो अनरिजर्व के लिए यहाँ पे 41 वैकेंसी है, ओबीसी की 19, एससी की 11, एसटी की 5 और टोटल जो वैकेंसी है वो 76 है। ये ओ, अ, पूरे, अ, कंट्री की ओवरऑल वैकेंसी की बात कर रही हूँ। यहाँ पे सारे आरओ को मिलाकर टोटल 76 पोस्ट की वैकेंसी होनी, अ, मतलब फिल किया, किया जाना है प्रिंसिपल के लिए। फिर बात कर लेते हैं वाइस प्रिंसिपल की। यहाँ पे भी अनरिजर्व के लिए 117 वैकेंसीज है, ओबीसी की 57, एससी की 31, एसटी की 15 और टोटल वैकेंसी है 220 वैकेंसी है वाइस प्रिंसिपल की। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की बात कर लेते हैं, तो post graduate teacher different different subjects की बात करते हैं। तो पहले हिंदी में अनरिजर्व के लिए 22, ओबीसी की 19, एससी की 7, एसटी की 4 और टोटल 52 वैकेंसी है हिंदी की। इंग्लिश के लिए 24 अनरिजर्व, 18 ओबीसी, एससी की 8, एसटी की 5 और टोटल 55 वैकेंसी है। फिजिक्स की बात कर लें तो अनरिजर्व के लिए 25, ओबीसी की 13, एससी की 12, एसटी की 4 और टोटल 54 वैकेंसीज है। केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, 29 अनरिजर्व की, ओबीसी की 17, एससी की 9, एसटी की 5 और टोटल 60 वैकेंसीज है। तो अच्छी खासी वैकेंसीज आप देख रहे हैं केमिस्ट्री में भी है। मैथमेटिक्स की बात कर रहे हैं, अनरिजर्व, यहाँ पे pgt teachers की बात हो रही है, तो मैथमेटिक्स pgt मैथमेटिक्स के लिए अनरिजर्व के लिए 28 वैकेंसीज है, ओबीसी की 16, एससी की 8, एसटी की 5 और टोटल 57 वैकेंसीज है। बायोलॉजी की बात कर रहे हैं, बायोलॉजी में अनरिजर्व के लिए 23, एससी की 14 और इस तरह से एसटी की थर्ड टेन और टोटल 50 वैकेंसी है। हिस्ट्री में भी कुछ इस तरह से कैटेगरी वाइज देखेंगे तो 56 वैकेंसीज है। जियोग्राफी की बात करेंगे 61 वैकेंसीज है टोटल। इकोनॉमिक्स में 56, कॉमर्स में 45, कंप्यूटर साइंस की जो है यहाँ पे 46 वैकेंसी है। तो टोटल आप देखेंगे तो टोटल वैकेंसीज जो है pgt के में, pgt में टोटल 592 यानी कि करीब 600 के करीब वैकेंसीज खाली है, जिसको कि इस साल फिल किया जाना है, जिसमें कि अनरिजर्व की 277, एससी एसटी और इस तरह से आप देखें कि कैटेगरी वाइज वैकेंसी 172, 95 और 48 है। आगे बात कर लेते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी कि tgt, जो कि ग्रुप बी में आता है। तो tgt हिंदी की बात कर लें तो कुल वैकेंसी है 265 tgt हिंदी की, इंग्लिश की टू टू सेवेंटी वैकेंसी है, tgt संस्कृत के लिए 124, tgt साइंस की 290 वैकेंसीज है, मैथमेटिक्स के लिए 195, सोशल के लिए 435, बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी है tgt सोशल साइंस के लिए। फिजिकल एंड हेल्थ EDUCATION की टोटल 97 वैकेंसीज है। आर्ट्स के लिए टोटल 107 वैकेंसीज है। यहाँ पे वर्क EDUCATION टीचर के लिए 117 वैकेंसी है। तो टोटल tgt में आप देख रहे हैं 1900 वैकेंसीज है। आगे लाइब्रेरियन की जो वैकेंसी है वो टोटल 50 है, अनरिजर्व की 24, ओबीसी की 14, एससी 8, एसटी 4। तो इस तरह से टोटल 50 वैकेंसी लाइब्रेरियन की आने वाली है। प्राइमरी टीचर की बात कर रहे हैं तो प्राइमरी टीचर की टोटल वैकेंसीज है तिरपन सौ, पाँच हज़ार तीन सौ, बहुत बड़ी वैकेंसी है। अनरिजर्व के लिए 2672, ओबीसी के लिए 1431, एससी के लिए 798 और एसटी के लिए 399। टोटल हो गए तिरपन सौ यानी कि पाँच हज़ार तीन सौ वैकेंसी प्राइमरी टीचर के लिए। आगे प्राइमरी टीचर म्यूजिक की कितनी वैकेंसी है तो देख लीजिए यहाँ पे टोटल जो है अनरिजर्व के लिए 101, ओबीसी की 54, एससी की 31, एसटी की 15, यानी कि टोटल 201 म्यूजिक की वैकेंसी है। तो देखा आपने कि कितनी ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है। टोटल वैकेंसी जो है आप देख रहे हैं कि साढ़े पाँच हज़ार के करीब सिर्फ prt की है, तिरपन सौ वैकेंसी prt की है। और कुल मिला के आपकी जो तिरपन सौ prt की और उसको बाकी को देख लीजिए तो टोटल वैकेंसीज हमारी एट थाउजेंड सेवन थाउजेंड से अबव हो रही है, एट थाउजेंड के करीब। तो आपको पता है कि KENDRIYA VIDYALAYA जो है नॉर्मली सभी जितने भी स्कूल्स हैं सबसे ज़्यादा हाई सैलरी और पे लेवल वाला स्कूल है। और अगर बात करेंगे सैलरीज़ की तो एक बार देख लीजिए, प्रिंसिपल की जो सैलरी यहाँ पर होती है वो seventy eight to eight hundred to two lakh nine, यहाँ पर two lakh nine thousand two hundred के बीच होती है। वाइस प्रिंसिपल की फिफ्टी सिक्स वन हंड्रेड से लेके वन सेवन सेवन यानी कि सत, यहाँ पर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ से तक होती है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की जो होती है सैलरीज फोर्टी सेवन सिक्स हंड्रेड से लेके वन लाख 51,100 तक होती है। प्राइमरी teachers की जो सैलरी होती है वो 35,400 से लेकर 11,2400 तक होती है। इसके अलावा ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की जो होती है, tgt की जो सैलरी होती है वो स्टार्टिंग सैलरी उनकी करीब पचास हज़ार के करीब होती है और वो बढ़ के बाद में फोर्टी एक lakh forty two thousand four hundred हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए ये सैलरी की हमने बात कर ली KENDRIYA VIDYALAYA के pgt, tgt, prt और प्रिंसिपल्स की। वैसे तो आपको बहुत कुछ पता होगा इसके बारे में, फिर भी मैं एक बार फिर से के जो एज लिमिट है वो बता देती हूँ। प्रिंसिपल के लिए जो एज लिमिट होगी वो 35 इयर्स मिनिमम होगी और मैक्सिमम 50 इयर्स। वाइस प्रिंसिपल के लिए मिनिमम 35 और maximum 45 years. Post graduate teacher यानी pgt के लिए अपर एज जो लिमिट है वो 40 इयर्स है। प्राइमरी teachers के लिए जो अपर एज लिमिट है वो 30 इयर्स है। tgt के लिए अपर एज लिमिट 35 इयर्स है। अब बात करते हैं एज रिलैक्सेशन की कि अलग-अलग कैटेगरीज में कितनी एज रिलैक्सेशन है। तो यहाँ पर बता रही हूँ आपको। तो रिलैक्सेशन जो अपर एज में है, तो सबसे पहले बात करते हैं एस सी एस टी की, उनको 5 इयर्स है, 5 इयर्स एक्स्ट्रा सब में आप ऐड कर दीजिए। ओबीसी की 3 इयर्स है और वुमेन को हर कैटेगरी में 10 इयर्स, 10 इयर्स जो है एक्स्ट्रा वो सबकी, जैसे कि अगर आप prt की बात करेंगे तो वो 40 साल तक हो जाती है, 10 साल एक्स्ट्रा है। और kvs एम्प्लॉय हैं तो उनके लिए कोई एज बार नहीं है, वो कभी भी किसी भी एज में कोई भी अगला अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए कोई एज लिमिट नहीं है। और पीडब्ल्यूडी यानी कि यहाँ पर जो या पीडब्ल्यूडी में भी जो कैटेगरी वाइज है उनके लिए जो पहली कैटेगरी ओबीसी है पीडब्ल्यूडी उनकी 15 इयर्स, एससी है 13 इयर्स और एसटी है और या फिर, अ, जनरल है, एससी एसटी है 13 इयर्स, जनरल है तो 10 इयर्स, एक्स सर्विसमैन है तो 5 इयर्स की और एक्स सर्विसमैन अगर ओबीसी है तो 8 इयर्स की, एक्स सर्विसमैन अगर एससी एसटी है तो 10 इयर्स की आपको एज रिलैक्सेशन दी जाती है। तो वैकेंसी के बाद अब एज रिलैक्सेशन आप जान गए, एज लिमिट जान गए हो, तो अब सबसे बड़ी बात है आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए as per KVS recruitment notification. तो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के हिसाब से प्रिंसिपल की के लिए जो यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं तो मास्टर डिग्री होना चाहिए विद 55% मार्क्स एग्रीगेट, बीएड होना चाहिए, बीएड की डिग्री होनी चाहिए। वाइस प्रिंसिपल के लिए मास्टर डिग्री और बीएड सेम है जैसा उसके लिए 50% मार्क्स है यहाँ वाइस प्रिंसिपल के लिए। पीजीटीज के लिए 2 इयर्स का यानी कि post graduate MSc course from regional college of education और एनसीईआरटी सब्जेक्ट कंसर्न, मतलब अपने सब्जेक्ट में, uh, उनकी मास्टरी होनी चाहिए, साथ में बीएड होना चाहिए और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में उनकी स्पेशलिटी होनी चाहिए। प्राइमरी teachers की बात करेंगे तो graduation with at least 50% marks होना चाहिए प्लस बीएड होना चाहिए। उन्हें ctet क्वालिफिकेशन उन, अ, होना, क्वालिफाई होना बहुत कंपलसरी है प्राइमरी teachers को।
और उन्हें भी हिंदी इंग्लिश में जो प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए टीचिंग के लिए। tgt की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर उनका जो कोर्स है tgt के लिए कोई भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए और साथ में बीएड होना चाहिए और स्पेशलिटी उनका भी हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं प्रोसीजर क्या होगा अप्लाई करने का फॉर kvs रिक्रूटमेंट 2020-21 के लिए। तो आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। वहाँ जाने के बाद आपको एप्लीकेशन वहाँ पे आएगा, एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा जहाँ से आप ऑनलाइन मोड में एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं। फिल करने के बाद आप उसको वहाँ पर टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। फिर आपके बाद आपको नोटिफिकेशन पहले देखना है। नेट नोटिफिकेशन में आपको जो है वहाँ पूरा पढ़ना है अच्छी तरह से उसे डिटेल, और फिर फिर सारे डिटेल्स को ध्यान से बिल्कुल सावधानी से भरना है। आपको अपनी स्कैन किए हुए कॉपीज़ डॉक्यूमेंट्स जो जो वहाँ पूछा जा रहा है वो सारे अपलोड करने हैं। फिर जो सक्सेसफुल सबमिशन होगा फॉर्म का, उसके बाद आपको एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड जनरेट की जाएगी वेबसाइट के थ्रू, और फिर आप अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड का को फ्यूचर यूज़ करेंगे फाइनली उसको एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड करने के लिए। फ़ीस की बात करेंगे तो प्रिंसिपल के लिए 1500 फ़ीस होगी, वाइस प्रिंसिपल के लिए 1500, tgt के लिए 1000, pgt के लिए 1000, लाइब्रेरियन के लिए 1000, प्राइमरी टीचर के लिए भी 1000 जो है एग्जामिनेशन फ़ी होगी। कैंडिडेट्स जो है वो अपने एप्लीकेशन फॉर्म फॉर्म को प्रिंट आउट करना है आपको एग्ज़ाम फिल करने के बाद जो वहाँ, और उसके बाद उस पर क्या करना है, पासपोर्ट साइज की फ़ोटोग्राफ भी उस पर चिपकानी है और वो आपको सबमिट करना होगा कहाँ पे, जब आपके इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा उस समय लेके जाना है। अब अब एक यहाँ पे स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए। सपोज आप prt के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन tgt या फिर pgt की भी है तो आप चाहे तो दो या फिर तीन, तीनों के लिए भी फिल कर सकते हैं। उनके लिए सेपरेट सेपरेट आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी। अब सिलेक्शन जो होता है प्रोसेस, उसकी बात कर लेते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा वो आपका दो स्टेप में रहेगा। एक रिटन एग्ज़ाम होगा और फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा। जब आप उसे क्वालिफाई करेंगे उसके बाद इंटरव्यू होगा आपका। फिर आ, जो कैंडिडेट्स जो होंगे सेलेक्ट किए जाएंगे, जो फाइनल जो मार्क्स होगी आपकी रिटन और इंटरव्यू दोनों को मिला करके आपका सबमिशन हो, आपको आपको आपकी आ, आपका रिजल्ट बनेगा और जो 100% में स्कोर होगा, ये सब प्रोसेस हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये थी सारी प्रोसेस और सारी वैकेंसीज जो मैंने अभी-अभी आपको बताई। अब फाइनल बड़ा सवाल ये आता है कि ये वैकेंसी आएगी कब? तो ये वैकेंसी बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगी। आपकी, आपकी जो वैकेंसी है 2021 में कभी भी आ सकती है।
कोई ऐसे एक्सपेक्टेड डेट इसकी अनाउंस नहीं हुई है और अभी कहना मुश्किल है, लेकिन ये 2021 में आनी है क्योंकि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है और लास्ट ईयर भी वैकेंसी नहीं निकली थी केंद्रीय विद्यालय की, यानी कि ये जो लास्ट वैकेंसी हुई थी वो 2018 में एग्जाम हुआ था, 19-20 दो सालों से वैकेंसी नहीं आई है और इसलिए वैकेंसी बहुत ज़्यादा क्रिएट हुई है। इस बीच में बहुत सारे प्रोसेस हुए के, केंद्रीय विद्यालय संगठन के अंदर, जिसमें कि लोगों के ट्रांसफ़र हुए, लोग यहाँ से वहाँ गए और इस तरह से नई नई वैकेंसियाँ और कई सारे लोगों ने जॉब को यहाँ पर जॉब क्विट करके भी गए हैं, बहुत सारे ऐसे और बहुत सारे स्पाउस केस में ट्रांसफ़र हुआ है। इन सारी चीज़ों के बाद वैकेंसीज आनी बहुत इस साल बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस साल वैकेंसीज आनी बनती है। उस हिसाब से मैं बोल रही हूँ, कैलकुलेशन के हिसाब से कि इस साल वैकेंसी आएगी, आपको कभी भी देखने को मिल सकता है, इसलिए आपको अपनी तैयारी जारी रखनी है। इसके अलावा कुछ और वैकेंसीज है जो केंद्रीय विद्यालय की कॉन्ट्रैक्चुअल जो आ रही है, जिसके बारे में हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। जल्दी ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and take care. Thanks for watching.